नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ आपके साथ प्रीति। आइए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं सुबह नौ बजे की हेडलाइंस के साथ। लोकसभा में मनी बिल के तौर पर पेश हुआ आधार बिल, कांग्रेस समेत कई विपक्षी दलों का ऐतराज, राज्यसभा से लंबित बिल वापस। कन्हैया की रिहाई के बाद जेएनयू के छात्रों ने किया स्वागत। कन्हैया ने कहा, हमें देश से नहीं, देश में चाहिए आजादी। दिल्ली सरकार की जाँच में कन्हैया को क्लीन चिट। अरुणाचल में मुख्यमंत्री समेत कांग्रेस के 30 बागी विधायक क्षेत्रीय पार्टी पीपीए में शामिल। कांग्रेस विधायकों की संख्या घटकर हुई 15। विलय को नबाम तुकी ने बताया असंवैधानिक। छत्तीसगढ़ के सुकमा में नक्सली हमला, सीआरपीएफ के दो कमांडो शहीद, कमांडेंट समेत 14 जख्मी। नारायणपुर में 20 ग्रामीणों की हत्या। संयुक्त राष्ट्र के कड़े प्रतिबंधों का उत्तर कोरिया पर असर नहीं, सेना को परमाणु हथियारों के इस्तेमाल के लिए तैयार रहने का आदेश, अमेरिका की चेतावनी। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने आधार को वैधानिक दर्जा दिलाने वाले विधेयक को कल लोकसभा में धन विधेयक के तौर पर पेश कर दिया। वहीं राज्यसभा में इससे जुड़े राष्ट्रीय पहचान प्राधिकरण विधेयक 2010 को वापस ले लिया गया। विपक्ष ने नए विधेयक को धन विधेयक बनाने पर आपत्ति जताई है।
वित्त मंत्री अरुण जेटली ने गुरुवार को लोकसभा में आधार विधेयक 2016 को धन विधेयक के तौर पर पेश किया। विधेयक में वित्तीय, अन्य सब्सिडी, लाभ और सेवाएँ लक्षित वर्ग तक पहुँचाने का प्रावधान है। कांग्रेस समेत विपक्षी दलों ने इसे धन विधेयक के रूप में पेश किए जाने का विरोध किया।
We are ready to cooperate with that bill, but he should not introduce as a money bill as routine, because to avoid Rajya Sabha, to avoid Rajya Sabha, they are making it as a money bill.
Then अभी तो introduce किया है केवल। अभी वो कोई सवाल नहीं है।
वित्त मंत्री अरुण जेटली ने सरकार के फैसले का समर्थन करते हुए कहा कि ये एक अलग तरह का विधेयक है। साथ ही कहा कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये फैसला लेने का अधिकार लोकसभा अध्यक्ष को है।
It is on expenditure of the government exclusively. And all such bills in the past have been money bills. Workmen Injuries Act has been a money bill. Juvenile Justice in 1986 introduced in their government was a money bill. I can give a whole list of them. And this is strictly in accordance with Article 110. I have introduced the bill. It is for the Honorable Speaker to now examine it and certify whether it's a money bill or not. And that ruling is final.
वहीं राष्ट्रीय पहचान प्राधिकरण विधेयक 2010 राज्यसभा से वापस ले लिया गया। इसी विषय पर लोकसभा में आधार विधेयक 2016 पेश किए जाने के कारण ऐसा किया गया। राज्यसभा में भी विपक्ष ने नए विधेयक को धन विधेयक बनाने पर आपत्ति जताई।
If this particular legislation is declared as a money bill, that means then effort is being made by the government of India, present government area, uh, government of India, to limit the functioning of this house.
That is for the, no, we have no role in that. No, no, but I would, uh,
This house does not sit in appeal over what the speaker in the other house decides. And therefore, a discussion on this question as to what the speaker would decide is a sole prerogative of the sovereignty as far as that house is concerned.
आठ मार्च का जो
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आधार बिल को जरूरी बताते हुए कहा कि आधार बिल समाज के विकास में लोगों की भागीदारी बढ़ाएगा और इससे पारदर्शिता आएगी।
अगले पांच मार्च का जो एजेंडा है वो इस बार आठ मार्च को हमारा सदन चलता के तो एक अच्छा कार्यक्रम इस बार आठ मार्च।
Bureau report, Rajya Sabha TV.
लोकसभा में कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सदन चलाने के लिए विपक्ष से सहयोग मांगा। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर बोलते हुए उन्होंने संसद में गतिरोध की वजह विपक्ष की हीन भावना को बताया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि संसद नहीं चलने से जनता के साथ विपक्ष का भी नुकसान होता है।
लोकसभा में गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर बोलते हुए संसद में अवरोध की स्थिति पर चिंता जताई।
अध्यक्ष महोदया जी, मैं सबसे पहले करना चाहता हूं, उन्होंने
इस मौके पर प्रधानमंत्री ने पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के संसदीय परंपरा को लेकर दिए बयानों का जिक्र किया।
राष्ट्रपति अभिभाषण के माध्यम से और जब सदन नहीं चलता है तो सत्ता पक्ष का नुकसान तो बहुत कम होता है, देश का नुकसान बहुत होता है, लेकिन सबसे ज्यादा नुकसान सांसदों का होता है, उसमें भी विपक्ष के सांसदों का होता है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि देश को नौकरशाही के भरोसे नहीं छोड़ा जा सकता, इसलिए जरूरी है कि कार्यपालिका को जिम्मेदार बनाया जाए।
लेकिन देश और दुनिया को भारत का गौरव, भारत की गरिमा,
प्रधानमंत्री ने मनरेगा योजना में जारी भ्रष्टाचार को दूर करने की कोशिश की बात कही।
भारत की उत्तम विकास यात्रा उसको और अच्छी बनाए और उस जिम्मेवारी को निभाने का हम प्रयास कर रहे हैं। लेकिन ये बात स्वीकार करनी होगी कि हम उस हालत पर देश को लाए हैं, इवन स्किल्ड लेबर को भी अनस्किल्ड होने में मजा आने लगा है। और इसलिए मैं जब कहता हूं कि हमारी विफलताओं का स्मारक है, इसका मतलब यही है कि गरीबी न होती तो इस नरेगा या मनरेगा की जरूरत नहीं होती। और विश्व की भारत के पास जो अपेक्षाएं हैं वो
प्रधानमंत्री ने 8 मार्च को महिला दिवस के दिन सदन में सिर्फ महिला सांसदों को ही बोलने का मौका देने का सुझाव दिया।
भारत के सामान्य मानवीय, मैं उनके प्रति आदरपूर्वक धन्यवाद व्यक्त करता हूं।
वहीं कांग्रेस का कहना है कि प्रधानमंत्री के भाषण में विपक्ष पर तंज कसने के अलावा और कुछ नहीं था।
मैं पहले एक ही बात में कहा, उनका भाषण ही सिर्फ दूसरों को टॉन्ट मारना, दूसरों को नीचे दिखाना, ये बात किए, लेकिन अपना कोई अचीवमेंट का और इस देश के युवकों को या किसानों को दिशा दिखाने की कोई बात नहीं की।
इसके साथ ही लोकसभा में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा पूरी हो गई है।
सदन की सोचे कि राष्ट्रपति जी हम हमारे संविधान के सबसे बड़े व्यक्ति हैं।
प्रणव गोस्वामी, Rajya Sabha TV.
विपक्ष ने मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री रामशंकर कठेरिया के खिलाफ देशद्रोह का मामला दर्ज करने की मांग की है। राज्यसभा में ध्यानाकर्षण प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान ये मांग की गई। चर्चा का जवाब देते हुए गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि कठेरिया के ने किसी तरह का भड़काऊ भाषण नहीं दिया है।
गृह मंत्री नहीं चलेगा।
राज्यसभा में चर्चा की शुरुआत करते हुए नेता विपक्ष गुलाम नबी आजाद ने कहा कि भड़काऊ भाषणों के जरिए मंत्री और सत्ता पक्ष के सांसद सांप्रदायिकता फैलाने की कोशिश कर रहे हैं।
ये भारत को विभाजन करने का एक तरीका भारतीय जनता पार्टी चला रही है। आपने एक निर्दोष लड़के, जो लोग, जो मंत्री, जो एमपी, जो एमएलए देश में आग लगा रहे हैं, बंटवारा करते हैं, क्या ये सेडिशन केस इन पर लागू नहीं होता है?
सीपीआई के डी राजा ने सवाल उठाया कि अगर भड़काऊ भाषण देने वाले बाहरी तत्व हैं तो फिर वो मंत्रिमंडल में क्यों हैं?
To be elected as your representatives, sitting in parliament and making such hate speeches. Do you allow such fringe elements sitting in your cabinet and making such hate speeches?
JDU सांसद शरद यादव ने कहा कि सरकार के मंत्री और सांसद तनाव बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं।
यानी जो सरकार इनकी है उस सरकार को रोज हंसी और हास्य और एक तरह से चारों तरफ तनाव बनाने का पूरा रोज इंतजाम करते हैं।
सपा सरकार को कठेरिया के खिलाफ देशद्रोह का मामला दर्ज करके इनको जेल की सलाखों के अंदर भेजना चाहिए था, जो अभी तक भी नहीं किया गया है। इन्हीं सभी कारणों की वजह से उत्तर प्रदेश में मुजफ्फरनगर व दादरी कांड आदि की घटनाएं घटित हुई हैं।
वहीं गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने विपक्ष के आरोपों को खारिज करते हुए कहा कि रामशंकर कठेरिया के भाषण की सीडी खुद उन्होंने देखी है और इसमें भड़काने वाली कोई बात नहीं है।
हूं कि रामशंकर कठेरिया ने सांप्रदायिक तनाव पैदा करने वाली कोई यदि स्पीच दी होती तो शायद जिन लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई है उसमें पहला नाम यदि किसी का होता तो रामशंकर कठेरिया का नाम होता।
कांग्रेस ने मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री रामशंकर कठेरिया के खिलाफ गुरुवार को संसद परिसर में प्रदर्शन किया। कठेरिया पर 28 फरवरी को आगरा में विश्व हिंदू परिषद के एक कार्यकर्ता की शोक सभा में आपत्तिजनक बयान देने का आरोप लगा है। विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
देशद्रोह के आरोप में जेल में बंद जेएनयू छात्र संघ के नेता कन्हैया कुमार रिहा होने के बाद सीधे जेएनयू पहुंचे, जहां उन्होंने छात्रों के साथ जेल में अपने अनुभव को साझा किया। कन्हैया ने कहा कि हमें देश से आजादी नहीं बल्कि देश में आजादी चाहिए। देशद्रोह के आरोपों का सामना कर रहे कन्हैया कुमार की रिहाई पर जेएनयू से लेकर बेगूसराय तक कुछ यूं जश्न मना। तिहाड़ जेल से रिहा हुए कन्हैया कुमार गुरुवार देर रात सीधे जेएनयू परिसर पहुंचे, जहां छात्रों को संबोधित करते हुए कन्हैया कुमार ने कहा कि वो मीडिया ट्रायल के शिकार हुए हैं। उन्होंने कहा कि हम भारत से आजादी नहीं चाहते हैं, हम भारत के भीतर आजादी चाहते हैं।
अंदर जो समस्या है, क्या उस समस्या से आजादी मांगना गलत है? क्या भारत ने किसी को गुलाम कर रखा है? नहीं। तो ऑब्वियसली भारत से नहीं मांग रहे हैं। भारत से नहीं मेरे भाइयों, भारत में आजादी मांग रहे हैं।
उधर कन्हैया कुमार की रिहाई पर उनके पैतृक गाँव बेगूसराय में लोगों में जश्न का माहौल था। रिहाई के बाद कन्हैया के परिजनों ने खुशी का इजहार किया।
रिहा कर दिया गया है तो बाइज्जत बरी तो नहीं किया गया। जमानत छः महीने के लिए दिया गया है। तो उसको तो देशद्रोही वो नारा लगाने वाला नहीं था तो उसको तो पूरा बाइज्जत बरी करना चाहिए।
दिल्ली हाईकोर्ट ने बुधवार को कन्हैया कुमार को सशर्त जमानत दी थी। इधर दिल्ली सरकार की जाँच रिपोर्ट में कहा गया है कि कन्हैया के खिलाफ कोई गवाह और वीडियो नहीं है। जेएनयू छात्र संघ के अध्यक्ष कन्हैया को 12 फरवरी को देशद्रोह के आरोप में गिरफ़्तार किया गया था। इस मामले में दो आरोपी खालिद उमर और अनिर्बान 14 दिन की न्यायिक हिरासत में हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV. उच्च शिक्षण संस्थानों में बदलाव की जरूरत पर गुरुवार को दिल्ली में एक सम्मेलन का आयोजन हुआ। इसका आयोजन अलग अलग संस्थानों के शिक्षकों ने किया। सम्मेलन में इस बात पर चर्चा हुई कि संस्थानों की पहचान सिर्फ़ प्रशिक्षण संस्थान के तौर पर नहीं होनी चाहिए, बल्कि उच्च शिक्षण संस्थानों में छात्रों को बहस करने की भी आज़ादी मिलनी चाहिए और इसकी ज़िम्मेदारी संस्थान की बनती है। इस सम्मेलन में संस्थानों की स्वायत्तता को लेकर भी विस्तार से चर्चा हुई।
विश्वविद्यालयों का काम यह नहीं है जो हमें सरकार बता रही है या जो हमें राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बता रहा है। विश्वविद्यालयों का काम छात्रों को आज़ाद ढंग से सोचने की ताकत देना है और उनके साथ खड़ा होना है, न कि उनके खिलाफ खड़ा हो जाना है।
अरुणाचल प्रदेश में एक बार फिर से राजनीतिक सरगर्मियाँ बढ़ गई हैं। मुख्यमंत्री कलिखो पुल और कांग्रेस के बागी 29 विधायक पीपल्स पार्टी ऑफ़ अरुणाचल में शामिल हो गए। पीपीए राज्य की एकमात्र क्षेत्रीय पार्टी है। पीपीए में शामिल होने वाले नेताओं में मौजूदा स्पीकर वांकी लोवांग भी शामिल हैं। कांग्रेस के दो विधायक एलो लिबांग और तुतिंग जामू भी कलिखो पुल के साथ आ गए, जो पहले नबाम तुकी का समर्थन कर रहे थे। कांग्रेस के इन दो विधायकों के इस्तीफे के बाद राज्य में कांग्रेस विधायकों की संख्या घटकर पंद्रह रह गई है। साठ सदस्यीय विधानसभा में बीजेपी के ग्यारह सदस्य हैं और दो विधायक निर्दलीय हैं। कलिखो पुल ने कहा कि विधायक दल की बैठक के दौरान सभी तीस विधायकों ने राज्य के संपूर्ण विकास के लिए पीपीए में शामिल होने का फैसला किया है। कलिखो पुल ने कहा कि हम ऐसा निर्णय करने को बाध्य थे क्योंकि कांग्रेस आला कमान ने नेतृत्व बदलने के आग्रह पर ध्यान नहीं दिया। कलिखो पुल ने 19 फरवरी को अरुणाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। उन्होंने विधानसभा में 26 फरवरी को बहुमत साबित कर दिया था।
अरुणाचल के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता नबाम तुकी ने कलिखो पुल के इस कदम का विरोध किया है। तुकी का कहना है कि 30 विधायकों का पीपल्स पार्टी ऑफ अरुणाचल में शामिल होना असंवैधानिक है। पीटीआई से बातचीत में टुकी ने कहा कि ये पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट की पाँच सदस्य पीठ के पास लंबित है। ऐसे में कलिखो पुल का ये कदम सही नहीं है। नबाम तुकी ने कहा कि 14 विधायकों के अयोग्य ठहराने का मामला भी कोर्ट में है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने गुवाहाटी हाई कोर्ट को दो हफ्ते के भीतर फैसला देने को कहा है। दो हफ्ते की ये मियाद 6 मार्च को खत्म हो रही है। असम में बीजेपी और एजीपी के बीच सीटों पर सहमति बन गई है। गठबंधन पर मुहर लगने के अगले दिन ही सीटों के बंटवारे का ऐलान कर दिया गया। असम विधानसभा की 126 सीटों में से 24 पर एजीपी चुनाव लड़ेगी। वहीं बाकी बचे 102 सीटों पर बीजेपी और गठबंधन के दूसरे दलों के उम्मीदवार चुनाव लड़ेंगे। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सीट बंटवारे की जानकारी दी। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह और एजीपी नेता प्रफुल्ल कुमार महंत के बीच बैठक के बाद सीटों पर सहमति बनी। रविशंकर प्रसाद ने साफ किया कि असम में पार्टी के सामने दो स्पष्ट मुद्दे हैं। पहला मुद्दा 15 साल से शासन चला रही कांग्रेस की गोगोई सरकार को उखाड़ फेंकना है। वहीं दूसरा मुद्दा बांग्लादेश में अवैध घुसपैठियों को रोकना है। बीजेपी स्थानीय जनजातियों का प्रतिनिधित्व करने वाले दो अन्य संगठनों के अलावा बोडोलैंड पीपल्स फ्रंट के साथ पहले ही गठजोड़ कर चुकी है।
टोटल सीट 126 है आसाम में, जिसमें एजीपी 24 सीट पे लड़ेगी और बाकी सीट बीजेपी स्वयं और अपने और एलाइज के साथ लड़ेगी।
सीपीएम महासचिव सीताराम येचुरी ने कल कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात की। संसद भवन में यह मुलाकात हुई। राहुल गांधी से मुलाकात के बाद सीताराम येचुरी ने सोनिया गांधी के राजनीतिक सचिव अहमद पटेल से भी मुलाकात की। बैठक में क्या बातचीत हुई, इस बारे में सीपीएम या कांग्रेस की तरफ से कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया गया है। सीताराम येचुरी की राहुल गांधी और पटेल से ये मुलाकात ऐसे समय में हुई है जब पश्चिम बंगाल में कांग्रेस और वाम मोर्चा गठबंधन को लेकर चर्चा जोरों पर है। उत्तर प्रदेश में विधान परिषद की 28 सीटों के लिए कल हुए चुनाव में संतानवे फीसदी से ज्यादा मतदान हुआ है। विधान परिषद की 35 सीटों के लिए चुनाव होना था, लेकिन सात उम्मीदवार पहले ही निर्विरोध चुन लिए गए। 28 सीटों के लिए संतानवे उम्मीदवारों के बीच मुकाबला है। वोटों की गिनती का काम 6 मार्च को होगा। बुलेटिन में खबरें लगातार जारी हैं, आप बने रहिए हमारे साथ। लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
जिनकी कलम बनी गवाह जिंदगी की तल्ख हकीकतों की, जिन्होंने जिंदगी को जिया अपनी शर्तों पर।
आप अपनी ज़िम्मेदारियाँ समाज के लिए ज़रूर अदा करें, क्योंकि हमारा समाज हमें इतना देता है कि वो जो है ना, उसका कम से कम इतना तो हम कर्ज़ चुकाएँ कि हम उसको कुछ वापस करें।
मिलिए शख्सियत में कलम की दुनिया के जाने पहचाने नाम जाहिदा हिना से। शनिवार रात साढ़े दस बजे और रविवार सुबह ग्यारह बजे सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
महाराष्ट्र के सूखाग्रस्त इलाकों का आज राज्य के कैबिनेट मंत्रियों का एक दल दौरा करने वाला है। ये दल किसानों और अधिकारियों के साथ बैठक करके ताज़ा हालात का जायजा लेगा। महाराष्ट्र में सूखे की स्थिति को देखते हुए ये दौरा काफी अहम माना जा रहा है। सूखे की वजह से राज्य के मराठवाड़ा और विदर्भ के किसान खुदकुशी पर मजबूर हैं। राज्य के तैंतालीस हजार गांवों में से पंद्रह हजार से ज्यादा गाँव सूखाग्रस्त हैं। कई जगहों पर बांधों में पानी का जलस्तर छह फीसदी से ज्यादा गिर चुका है। महाराष्ट्र में 2015 में एक हजार किसानों ने आत्महत्या की थी।
करीब तीन हजार करोड़ रुपए की मदद आज तक महाराष्ट्र के शासना ने गरीब किसानों तक पहुंचाई। उसके बावजूद भी जब आत्महत्या चालू है तो हमारा फर्ज है कि हर तालुका में जाके पालक मंत्री के नाते से किसानों को मिलना, उनको धीरज देना कि भैया आपके साथ में मैं हूं।
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने कर्मचारी भविष्य निधि यानी ईपीएफ पर टैक्स लगाने का प्रस्ताव वापस लेने की मांग की है। उन्होंने कहा कि कर्मचारियों के लिए ईपीएफ एक सुरक्षित विकल्प है और इसे छीना नहीं जाना चाहिए।
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने ईपीएफ पर टैक्स लगाने के प्रस्ताव को गलत बताया है। उन्होंने फेयर एंड लवली का आरोप दोहराते हुए कहा कि भ्रष्टाचारियों को राहत देने के बजाय सरकार कर्मचारियों के बारे में सोचे।
प्रधानमंत्री को कहना चाहता हूँ कि वो उनके भाषण में या उसके बाद हमारे सरकारी कर्मचारियों को कॉन्फिडेंस दें कि वो ईपीएफ पे टैक्स वापस लेंगे।
आम बजट में इस साल एक अप्रैल के बाद ईपीएफ में जमा राशि के 60 फीसदी हिस्से पर टैक्स लगाने का प्रस्ताव है। अगर कर्मचारी इस रकम को फिर से निवेश करते हैं तो उन्हें टैक्स नहीं देना होगा।
You wanted healthcare cheaper, you had granted exemption.
प्रस्ताव का विरोध होने के बाद वित्त मंत्री अरुण जेटली ने प्रस्ताव को आंशिक रूप से वापस लेने का संकेत दिया है।
Once in those corresponding areas, the domestic industry has come up,
हालाँकि उन्होंने बजट पर चर्चा के दौरान पूरी स्थिति साफ करने की बात कही। Bureau report, Rajya Sabha TV.
then my priority is Make in India.
Chhattisgarh के नक्सल पीड़ित जिले सुकमा में कल सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच हुई मुठभेड़ में दो सीआरपीएफ के जवान शहीद हो गए, जबकि ऑपरेशन के नेतृत्व कर रहे कमांडेंट पीएस यादव समेत चौदह जवान जख्मी हो गए।
जख्मी होने वाले सहायक कमांडेंट योगेंद्र, उप निरीक्षक राजवीर सिंह, हेड कांस्टेबल संतोष और कांस्टेबल सोना सिंह शामिल हैं। सुरक्षाकर्मी 208 कोबरा बटालियन के थे और उन्हें हेलीकॉप्टर से अस्पताल ले जाया गया। सीआरपीएफ के कोबरा बल का नक्सलियों के साथ पहली मुठभेड़ सुकमा में हुई थी। वहीं नारायणपुर जिले में नक्सलियों ने बड़े हमले को अंजाम दिया है। नक्सलियों ने हमले में मरने वाले ग्रामीणों की तादाद बढ़कर बीस हो गई है। नक्सलियों ने सुरक्षा बलों के अभियान के विरोध में अबूझमाड़ इलाके में इस घटना को मंगलवार को अंजाम दिया। इलाके में सघन तलाशी अभियान जारी है। जम्मू कश्मीर के आरएसपुरा सेक्टर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर एक सुरंग का पता चला है। इस सुरंग का पता बीएसएफ ने लगाया है। बीएसएफ के अनुसार 30 मीटर लंबी ये सुरंग पाकिस्तान से भारत की तरफ बनाई गई है।
और ये पाया गया कि वहाँ पर पाकिस्तान साइड से एक टनल खोदने की कोशिश की गई है। हालाँकि उसका एंट्री पॉइंट पाकिस्तान साइड से है, लेकिन जो एग्जिट इंडिया वाली साइड से है वो अभी खुला नहीं था, क्योंकि उनको अभी मौका नहीं मिला, उससे पहले ही वो डिटेक्ट हो गई थी।
विदेश मंत्रालय के बजट में की गई कटौती पर विदेश मंत्रालय ने सफाई दी है। विदेश मंत्रालय का मानना है कि बजट में कटौती महज बजटीय प्रस्ताव है। खर्च के मुताबिक वित्त मंत्रालय राशि मुहैया कराएगा। इसके अलावा विदेश मंत्रालय ने पड़ोसी मुल्कों में हो रही गतिविधियों पर भी चिंता जाहिर की है। साथ ही साथ ये भी बताया कि मौलाना मसूद अजहर के खिलाफ भारत क्या कार्रवाई कर रहा है।
वित्त मंत्री ने जब विदेश मंत्रालय के बजट में कटौती की तो यह आशंका होने लगी कि इससे पड़ोसी देशों में चल रहे सहायता कार्य पर असर पड़ सकता है। बजट में नेपाल सहित बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका और अफगानिस्तान को दी जाने वाली वार्षिक सहायता में कमी की गई है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता विकास स्वरूप ने कहा कि मंत्रालय को जरूरत पड़ने पर वित्त मंत्रालय हर संभव मदद करेगा।
The budget estimate stage where we have received 500 crores less. We uh, will, of course, continue with all our aid programs for all the neighboring countries, including our ITEC program, our development partnership program, etc. And if we do feel that we have uh, need for additional funds, then at the revised estimate stage, we will seek uh, those additional funds.
बजट पर सफाई देने के बाद विकास स्वरूप ने बताया कि बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों की हालत को लेकर विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने बांग्लादेश के विदेश मंत्री अब्दुल हसन महमूद से बात की है। बांग्लादेश के विदेश मंत्री ने भरोसा दिलाया है कि अल्पसंख्यकों को प्रताड़ित करने वाले तत्वों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
EM referred to the recent incidents of attacks on minorities in Bangladesh, and she sought swift action against the perpetrators of the crime by the Bangladeshi authorities. Uh, Foreign Minister Ali assured External Affairs Minister that the government of Bangladesh was conscious of the importance of checking the activities of radical forces in the country and expressed the commitment of his government to safeguarding Bangladesh's secular, progressive, and liberal character.
विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने ये भी जानकारी दी कि आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के सरगना मौलाना मसूद अजहर का नाम विश्व आतंकवादी की सूची में डालने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है।
अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
कड़े अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों का सामना कर रहे उत्तर कोरिया ने परमाणु हथियारों के इस्तेमाल की धमकी दी है। इसके लिए उसने सेना को तैयार रहने का आदेश दिया है। उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन के इस बयान से एक बार फिर कोरियाई प्रायद्वीप में तनाव है। इससे पहले कल संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के नए कड़े प्रतिबंध के कुछ घंटे बाद उत्तर कोरिया ने कम दूरी तक मार करने वाली छह मिसाइलों का परीक्षण किया। अमेरिका ने उत्तर कोरिया से उकसावे की कार्रवाई से दूर रहने की चेतावनी दी है। अमेरिका की तरफ से भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ सुरक्षा संवाद की पैरवी किए जाने के बाद चीन ने साफ किया है कि उसे सामान्य सहयोग से कोई आपत्ति नहीं है। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता होंगली के मुताबिक हमें देशों के बीच सामान्य सहयोग से कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन इस सहयोग का निशाना कोई तीसरा पक्ष नहीं होना चाहिए। अमेरिका के वरिष्ठ सैन्य अधिकारी एडमिरल हैरी बी हैरिस ने बुधवार को नई दिल्ली में अमेरिका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच सुरक्षा संवाद की पैरवी की थी। उन्होंने कहा था कि हम अंतर्राष्ट्रीय नियमों के मुताबिक उस व्यवस्था को लेकर एकजुट हैं जो शांति बनाए रखती है और ये हम सभी के लिए जरूरी है। बात क्रिकेट की, एशिया कप में कल भारत ने यूएई को करारी शिकस्त दी। भारतीय टीम ने करीब 10 ओवर बाकी रहते हुए 9 विकेट से जीत हासिल कर ली। यूएई ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया, लेकिन भारतीय गेंदबाजों ने उसे 20 ओवरों में 9 विकेट पर इक्यासी रन ही बनाने दिए। भुवनेश्वर कुमार ने 4 ओवर में 8 रन देकर 2 विकेट लिए। भारत ने सिर्फ 10.1 ओवर में एक विकेट पर बयासी रन बनाकर लगातार चौथी जीत दर्ज की। रोहित शर्मा ने 28 गेंदों पर उनतालीस रन बनाए, जबकि अपना पचासवां टी ट्वेंटी मैच खेल रहे युवराज सिंह 25 और शिखर धवन 16 रन बनाकर नाबाद रहे। अब रविवार को एशिया कप के फाइनल में भारत और मेजबान बांग्लादेश का मुकाबला होगा। हिंदी फिल्मों के सुनहरे दिनों में सह अभिनेताओं ने भी लोगों के दिलों में हीरो जैसी दमदार छाप छोड़ी है। तमाम बड़े नामों के बीच इफ्तिखार खान एक ऐसा नाम है जो उस दौर में कड़क पुलिस ऑफिसर का पर्याय बन गए थे। डॉन और जंजीर में इंस्पेक्टर की भूमिका इफ्तिखार खान के यादगार किरदारों में गिनी जाती है। इफ्तिखार ने दीवार, बंदनी, सावन भादो, एजेंट विनोद जैसी फिल्मों में नेगेटिव भूमिकाएं भी निभाई। साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काम करने वाले चुनिंदा नामों में इफ्तिखार खान का नाम भी शामिल है। उन्होंने अमेरिकन टीवी शो माया और इंग्लिश फिल्म बॉम्बे टॉकीज और सिटी ऑफ जॉय में भी काम किया। उन्नीस सौ पंचानवे में आज ही के दिन उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया था।
ये हमारी वर्दी और फर्ज के इम्तिहान का वक्त है।
कोई भी पुलिस की नजरों से बच के जाने ना पाए।
वो दिन ज्यादा दूर नहीं जब मैं अपने हाथों से आपके हाथ में हथकड़ी पहना।
ये आदमी हांगकांग से 80 लाख रुपए के हीरे लेके चला है।
तमाम जुर्म के अड्डों पे छापा मारो, एक एक गुंडे को पकड़ लो। एक न एक दिन आपकी असलियत का भांडा फोड़ दूंगा। खबर मिली है कि आप यहाँ कुछ गड़बड़ करने वाले हैं।
24 घंटे की निगरानी, हिफाजत के पूरे इंतजाम, उसके बावजूद बिल्डिंग में एक नहीं दो आदमी दाखिल होने में कामयाब हो गए।
तुम चारों तरफ से घिरे हुए हो,
यह आखिरी वार्निंग है। भागने की कोशिश बेकार है। अपने आप को पुलिस के हवाले कर दो। ऐसी हालत में तुम यहाँ से नहीं निकल सकते। I said shut up. Chief minister की रिकमेंडेशन पे तुम्हें तरक्की देकर असिस्टेंट पुलिस कमिश्नर बनाया जा रहा है।
और आखिर में हेडलाइंस पर एक नजर। लोकसभा में मनी बिल के तौर पर पेश हुआ आधार बिल, कांग्रेस समेत कई विपक्षी दलों का ऐतराज, राज्यसभा से लंबित बिल वापस। कन्हैया की रिहाई के बाद जेएनयू के छात्रों ने किया स्वागत। कन्हैया ने कहा, हमें देश से नहीं देश में चाहिए आजादी। दिल्ली सरकार की जांच में कन्हैया को क्लीन चिट। अरुणाचल में मुख्यमंत्री समेत कांग्रेस के 30 बागी विधायक क्षेत्रीय पार्टी पीपीए में शामिल। कांग्रेस विधायकों की संख्या घटकर हुई 15। विलय को नबाम तुकी ने बताया असंवैधानिक। छत्तीसगढ़ के सुकमा में नक्सली हमला, सीआरपीएफ के दो कमांडो शहीद, कमांडेंट समेत 14 जख्मी। नारायणपुर में मरने वालों की संख्या बढ़कर हुई 20। और संयुक्त राष्ट्र के कड़े प्रतिबंधों का उत्तर कोरिया पर असर नहीं, सेना को परमाणु हथियारों के इस्तेमाल के लिए तैयार रहने का आदेश, अमेरिका की चेतावनी। और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आगे आप देख सकते हैं देश देशांतर। नमस्कार।